नमस्कार दोस्तों, हमने इस चैनल के ऊपर Stabilizers से रिलेटेड कई सारे वीडियोस बनाए, फिर चाहे वो थे इनके प्रोज एंड कॉन्स वाले रिव्यू, चाहे हो इसकी एफिशिएंसी एंड पावर लॉस के बारे में बातें, या फिर हो इसका वायरिंग करने का तरीका। दोस्तों ये सारे वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखे तो नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर आई बटन में जाके देख सकते हैं। इन सारे वीडियोस में एक चीज़ कॉमन थी कि सारे वीडियोस के ऊपर भर भर के कमेंट आए कि सर एक अच्छा सा Stabiliser लीजिए, इसको ओपन कीजिए, हमें जानना है इसके अंदर क्या होता है और इसका वर्किंग किस तरह से होता है। तो लीजिए दोस्तों, आपके सामने है यहाँ पे एक ऑटोमेटिक 5KVA का Stabiliser. इसको हम ओपन करेंगे, इसका वर्किंग समझेंगे, अंदर क्या components होते हैं सभी के बारे में बात करेंगे। फिलहाल यहाँ पे मुझे दिख रहे हैं कुछ स्क्रूज, मैं इनको फटाफट से स्टार्ट कर देता हूँ निकालना। आप लोग नीचे जाके मज़ेदार लाइक और सब्सक्राइब के बटन दबा दीजिए और स्टार्ट कीजिए इस वीडियो को आपके दोस्तों के साथ शेयर करना। Let's begin the video guys. दोस्तों Stabiliser हमने फाइनली ओपन कर लिया है और सबसे पहले जो हमारा ध्यान आकर्षित करती है वो ये बड़ी सी मोटी सी गोल सी चीज़। तो ये चीज़ है क्या दोस्तों? ये चीज़ है एक तरह का ट्रांसफार्मर। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि जो ट्रांसफार्मर है तो वो चौकोन गट्ठे की तरह होता है। वैसे दोस्तों ये भी एक नए टाइप का ट्रांसफार्मर है, इसे टोराइडल ट्रांसफार्मर कहते हैं। जो चौकोन ट्रांसफार्मर आता है वो ई आई कोर के साथ में आता है। ये एक टोराइड मतलब रिंग शेप में ट्रांसफार्मर बना होता है और जो टोराइडल है जनरली सुपीरियर माना जाता है, इसकी जो एफिशिएंसी है वो ई आई कोर वाले ट्रांसफार्मर से ज़्यादा बेहतर होती है। तो अब देखिए यहाँ पे जो है ट्रांसफार्मर इस तरह से बना हुआ है, इसको यहाँ पे नट के साथ में कस दिया गया है बॉडी में और इसमें से निकलते हैं कई सारे वायर। दोस्तों ये जो सारी चीज़ें हैं ये होते हैं टैप्स, ठीक है। आपके Stabiliser में टैप्स जितने ज़्यादा होंगे उतना ही फाइनली जो है ये वोल्टेज को रेगुलेट कर पाएगा, उतना ज़्यादा रेंज मतलब लो वोल्टेज से बूस्ट करना और हाई वोल्टेज से स्टेप डाउन करना ज़्यादा दे पाएगा। तो ये सारा चीज़ जो है डिपेंड होता है टैप्स के ऊपर। तो यहाँ पे कई सारे टैप्स लगे हुए हैं, एक होता है नेगेटिव यानी कि कॉमन, और साथ में यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा कॉइल्स होते हैं जैसे ये दिया हुआ है। तो ये क्यों होता है कि जो हमारा सर्किट है उसको चलाने के लिए जो डीसी 12 वोल्ट या फिर जो भी सप्लाई लगता है, एक्चुअली यहाँ से तो एसी ही जाएगा, बाद में यहाँ पे डीसी बनेगा, तो एसी यहाँ पे 12 वोल्ट 24 वोल्ट जो भी इसका रिक्वायरमेंट होगा, depending on the model, depending on the company, वो इसी ट्रांसफार्मर में से एक अलग से यहाँ पे दे दिया जाता है। तो ये जो है आपके सर्किट को चलाता है। कुछ अगर आपके पास में पुराने स्टेबलाइज़र्स अगर होंगे तो वहाँ पे एक छोटा सा सेपरेट ऐसा ट्रांसफार्मर लगा के जो है सर्किट को पावर दिया जाता था। तो ये रहा इसका टोराइडल ट्रांसफार्मर, आप देख लीजिए किस तरह से बना हुआ है। तो इस तरह से ये है, 2021 लेटेस्ट प्रोडक्शन है। वाइब्रेशन वगैरह हमिंग कम करने के लिए एक यहाँ पे रबर का गैस्केट लगाया गया है और इस तरह से ये है इस चीज़ का दिल। आइए अब ये जो दिल है इसको कंट्रोल करने वाला दिमाग कहाँ पे है? तो इसको कंट्रोल करने वाला दिमाग है यहाँ पे। दोस्तों ये है पीसीबी, और जिस तरह से आप देख पा रहे होंगे जो पीसीबी है इसके ऊपर कई सारे इंटीग्रेटेड सर्किट्स लगे हैं, मतलब आईसी और माइक्रो कंट्रोलर लगे हुए हैं। तो ये जो इसका ब्रेन है, जो दिमाग है, ये सिग्नल भेजता है इन रिलेज को, और इन रिलेज को सिग्नल जैसे ही जाता है, ये जो बड़ा सा ट्रांसफार्मर है इसके जो टैप है वो चेंज हो जाते हैं। तो जैसे ही टैप चेंज होगा आपका जो वोल्टेज है आउटपुट का वो भी चेंज हो जाएगा। तो ये जो दिमाग है, जो ये सर्किट है, इसका काम ये देखना है कि इनपुट वोल्टेज कितना आ रहा है। अगर इसको फील होता है कि भाई इनपुट वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा कम आ रहा है, भाई सिर्फ डेढ़ सौ वोल्ट आ रहे हैं, यहाँ पे इसको बूस्ट करो, तो उस हिसाब से यहाँ पे जो टैप है इनमें से वो लिया जाएगा। अगर इनपुट वोल्टेज ज़्यादा आता है तो अगेन ये उसको सेंस करेगा और इसको स्टेप डाउन में डाल देगा, मतलब हायर वोल्टेज से लोअर वोल्टेज करने के लिए कह देगा। तो आप देख लीजिए इसका जो पीसीबी है, जो सर्किट है, वो किस तरह से बना हुआ है। यहाँ पे कई सारे रिलेस के कंट्रोल हैं, ये इसका खुद का पावर हो सकता है। वैसे इन सारी चीज़ों के जो सेमेटिक्स हैं वो कंपनी शेयर नहीं करते, बट हम एक अंदाज़ लगा सकते हैं कि क्या है। और साथ में ये जो पीसीबी है इसी के ठीक पीछे जो डिजिटल डिस्प्ले है, ये वाला देखिए, यहाँ पे जो डिजिटल डिस्प्ले आता है वो भी उसी के साथ में लगा हुआ है। तो वोल्टेज का रीडिंग दिखाना भी यहीं पे हो जाता है। आइए अभी हम आते हैं स्विचिंग सेक्शन। तो ये जो स्विचिंग सेक्शन है इसको यहाँ से सिग्नल मिलता है और यहाँ पे सिर्फ तीन रिले लगाए गए हैं। इसमें से एक जो है कोई तो हाई कट लो कट का रहेगा, बाकी दूसरे जो है टैप चेंज करने के लिए होंगे। आ, कई सारे जो स्टेबलाइज़र्स है उसमें चार रिले पांच रिले भी इस तरह से होते हैं जिनकी रेंज और भी ज़्यादा होती है। फ़िलहाल इस चीज़ के अंदर आपको यहाँ पे जो है दो रिले दिए गए हैं। तो ये जो रिले हैं ये काम करते हैं इन जो वाइंडिंग्स हैं इनको सर्किट में लाना, प्रॉपर वाइंडिंग सिलेक्ट करना, और जैसे ही वाइंडिंग सिलेक्ट हो जाती है उस वाइंडिंग का जो पावर है यहाँ पे ये जो आउटपुट ब्लॉक बना हुआ है यहाँ से ज़्यादा अच्छे से दिखेगा। तो ये जो आउटपुट ब्लॉक बना हुआ है इसके अंदर आपका जो सप्लाई है वो भेज दिया जाता है और आपका अप्लायंस चलने लग जाता है। तो कुछ इस तरह से आपका जो स्टेबलाइज़र है वो काम करता है। दोस्तों अगर आपको इस तरह का स्टेबलाइज़र परचेस करना है तो इसके बाइंग अफिलिएट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चैनल को सपोर्ट करने के लिए मेरे लिंक्स का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। फिलहाल मैं इस चीज़ को जो है बंद कर देता हूँ। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care and have a nice day guys.